जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel career point Nawada में। rb hindi जो कि 100 मार्क्स का होता है, जो पूरा का पूरा objective होगा, उसका तीसरा वीडियो हम अपलोड कर रहे हैं। अभी मैं आपको सिलेबस समझा रहा हूं ताकि आपको पता चले जो सिलेबस आप लोगों का क्या है। उसके बाद vvi objective भी करवाऊंगा और यही तो vvi objective होगा जो मैं आपको बता रहा हूं, उसी में से तो क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। और जो 50 वाले इस वीडियो को देखेंगे उनको एक ही बात कहूँगा, आप थोड़ा इंतजार कीजिए, आपके लिए भी तैयार हो रहा है, आपके लिए भी वीडियो अपलोड होगा, बस कुछ समय दे दीजिए, आपके लिए भी मटेरियल तैयार हो रहा है, ठीक है। तो इससे पहले आप लोगों को जयशंकर प्रसाद के बारे में पढ़ाया गया था, अभी मैं नागार्जुन के बारे में पढ़ा रहा हूँ, ऐसे करके फिर रामधारी सिंह दिनकर, एक एक करके सभी कवियों से जुड़े जो महत्वपूर्ण objective हो गए उसको मैं समझा देता हूँ। फिर पूरे बुक को व्याकरण सहित objective आप लोगों को समझाएंगे। पहला क्वेश्चन है, किस कवि का असली नाम वैद्यनाथ मिश्र था? तो इसका सही आंसर नागार्जुन, वैद्यनाथ मिश्र यात्री, नागार्जुन एक ही व्यक्ति हैं, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न है, नागार्जुन का जन्म कब हुआ था? तो 1911 ईस्वी में। ये इनका जन्म जो हुआ था दरभंगा जिला के बेनीपुर प्रखंड के अंतर्गत तरौनी गांव में, जो कि हम लोगों के गांव से कुछ ही दूर पर है, ठीक है। तीसरा प्रश्न, नागार्जुन किस काव्यधारा से संबद्ध है? तो प्रगतिवाद। किस काव्यधारा से संबद्ध है? तो प्रगतिवाद इसका राइट आंसर होगा। चौथा है, वे और तुम शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो नागार्जुन, वैद्यनाथ मिश्र यात्री, नागार्जुन, ठीक है, वे और तुम। पांचवा है, वे और तुम कविता में वे संबोधन किसके लिए, वे किसके लिए बोला गया है? तो श्रमिक के लिए। वे कौन है? श्रमिक। छठा प्रश्न है, नागार्जुन खड़ी बोली के अतिरिक्त और किस भाषा में कविताएं लिखते रहे हैं? तो मैथिली में। तो मिथिलांचल के हैं तो मैथिली में भी लिखते थे, लेकिन जीविकोपार्जन के लिए, अपने जीवन यापन के लिए उन्होंने हिंदी को लिखा और मातृ प्रेम के नाते उन्होंने मैथिली को भी लिखा, ठीक है। सातवां प्रश्न, नागार्जुन कैसे कवि हैं? तो प्रगतिवादी, जो आपने पहले भी देखा वो भी है, प्रयोगवादी, जनवादी, तो इनमें से सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा। यानी कि आपको याद रखना है, नागार्जुन जो थे वो प्रगतिवादी, प्रयोगवादी और जनवादी कवि हैं थे। ना, नागार्जुन का जन्म कहाँ हुआ था? तो नागार्जुन का जन्म मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, तरौनी दरभंगा जिला के अंतर्गत बेनीपुर प्रखंड का एक गांव है, ठीक है, जहां पे महान कवि का जन्म हुआ था। और बेनीपुर के जो भी रहने वाले हैं एक अपने आप को सौभाग्यशाली महसूस करते हैं इन जैसे विद्वान के प्रखंड में रहकर, ठीक है। नौवां प्रश्न, नागार्जुन घर छोड़कर कब निकल गए थे? तो 1934 ईस्वी में। दसवां प्रश्न, नागार्जुन यात्री नाम से किस भाषा में रचना करते थे? तो हिंदी में और मैथिली में। ग्यारहवां प्रश्न है, मैथिली में नागार्जुन की पहली रचना कौन सी छपी थी? तो राम के प्रति, राम के प्रति मैथिली में नागार्जुन की पहली रचना छपा था। बारहवां प्रश्न है, विश्वबंध साप्ताहिक में प्रथमतः नागार्जुन की कौन सी रचना छपी थी? तो राम के प्रति विश्वबंध साप्ताहिक में प्रथमतः सबसे पहली बार नागार्जुन की कौन सी रचना छपी थी? तो राम के प्रति। तेरहवां प्रश्न है, नागार्जुन की पहली हिंदी रचना कब प्रकाशित हुई थी? तो पहली हिंदी रचना 1935 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था, ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, नागार्जुन की प्रगतिवादी रचनाएं किस वाद से प्रभावित है? तो मार्क्सवाद से। नागार्जुन की प्रगतिवादी रचना, नागार्जुन जी के प्रगतिवादी रचना किस वाद से प्रभावित हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा मार्क्सवाद। पंद्रहवां प्रश्न है, नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ था? नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए प्राप्त हुआ था? तो सिंदूर तिलकित भाल, सिंदूर तिलकित भाल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिए। सिंदूर तिलकित भाल के लिए नागार्जुन को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ था, ठीक है। नागार्जुन की काव्य कृतियां युगधारा उन्नीस सौ तिरपन, सतरंगे पंखों वाली उन्नीस सौ उनसठ, प्यासी पथराई आंखें उन्नीस सौ बासठ, तालाब की मछलियां उन्नीस सौ चौहत्तर, चंदना उन्नीस सौ छिहत्तर, तुमने कहा था उन्नीस सौ अस्सी, खिचड़ी विप्लव देखा हमने उन्नीस सौ अस्सी, हजार हजार बाहों वाली, पुरानी जूतियों का कोरस, रत्नगर्भ और भुस्मांकर खंड काव्य, ये इनका प्रमुख काव्य कृतियां है जो आपको याद रखना है, क्योंकि हो सकता है तो इन सब में से पूछ ले जो तुमने कहा था किनका लिखा हुआ है, किसकी रचना है, रत्नगर्भ किसने लिखा है, या तालाब की मछलियां किसने लिखा है। तो इसलिए आपको इन सभी बातों को ध्यान से देखना होगा, एक एक बातों को याद रखना होगा ताकि आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा हो सके। अगर आपको अच्छा लगता हो तो जरूर आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि उन्हें भी बहुत ज़्यादा मदद मिल सके, ठीक है।